Hello students, I am Kalpana Mishra and welcome back to my YouTube channel. Students, आज की इस वीडियो में हम करेंगे class 8 science chapter number 11 force and pressure के MCQs क्वेश्चन। तो बेटा इसके पहले मैंने आपकी जो है सारे चैप्टर के MCQs डाल रखे हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट पर जाके class 8 Science MCQs आप खोलना, आपको सारे चैप्टर्स के बहुत सारे MCQs मिल जाएंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number 1, force is a push और pull which help is changing of an object. A position, B direction, C shape and D all. तो राइट आंसर क्या है? ऑल। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि हमने यहाँ पर एक बॉल रखी है, ठीक है, एक रबड़ की बॉल रखी है, अगर मैंने इसको पुश किया तो ये आगे की तरफ जाएगी, ठीक है, इससे इसकी पोजीशन भी चेंज हो रही है, डायरेक्शन भी चेंज हो रही है। अगर मैंने यहाँ से किक मारा तो ये इधर को जा रही है। और ये रबर की बॉल है, अगर मैं इसको प्रेस करूंगी दोनों तरफ से तो ये क्या हो जाएगी, ये प्रेस होने के बाद इसकी शेप भी चेंज हो जाएगी। तो इसका राइट आंसर क्या है? राइट आंसर है ऑल। फोर्स, पुश और पुल से हम किसी भी ऑब्जेक्ट की पोजीशन, डायरेक्शन और शेप सब कुछ चेंज कर सकते हैं। ठीक है, next question number 2, force acting per unit area is called. Force acting per unit area किसको कहते हैं? देखो अगर हम किसी एक यूनिट पे, फॉर एग्जांपल यहाँ पर हम फोर्स लगा रहे हैं, ठीक है, तो उसे क्या बोलेंगे? डेंसिटी, प्रेशर, वॉल्यूम या थ्रस्ट। तो राइट आंसर क्या है? राइट आंसर है प्रेशर। अगर हम किसी चीज़ पे प्रेशर लगा रहे हैं, एक यूनिट एरिया पे प्रेशर लगा रहे हैं, सॉरी फोर्स लगा रहे हैं, उसे क्या बोलेंगे? प्रेशर। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। Next question number 3, in the adjoining figure at which point is the pressure maximum. तो आपको बताना है इसमें प्रेशर सबसे ज़्यादा किस पर है। तो अगर आप फिगर देखो तो इस फिगर को देखने से क्या लग रहा है, इसका पानी ज़्यादा दूर नहीं जा रहा है, ए का, बी का पानी उससे थोड़ा सा दूर जा रहा है, सी का पानी जो है उससे थोड़ा सा दूर जा रहा है। तो सबसे दूर किसका पानी जा रहा है? सबसे दूर जो है अगर आप ध्यान से देखो तो डी का पानी जा रहा है। इन it means pressure उस पर ज़्यादा लग रहा है, तभी तो पानी दूर जा रहा है ना। तो राइट आंसर क्या है? At point D. Next question number 4, force acting in the same direction on an object get. अगर एक ही डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है किसी ऑब्जेक्ट पे तो फोर्स कैसा होगा? डिमिनिश, डिवाइडिंग, एडेड, नन। तो राइट आंसर क्या है इसमें? राइट आंसर है added, ठीक है। ये फोर्स है, अगर सेम डायरेक्शन में लग रहा है ना तो फोर्स उसमें ऐड हो जाएगा। देखो जैसे कि फॉर एग्जांपल ये बॉक्स है, बॉक्स के ऊपर मैं फोर्स लगा रही हूँ, ठीक है, मैं अकेले लगा रही हूँ, ठीक है, आप मेरे पास में खड़े हो, आप भी आकर फोर्स लगाने लग गए उस पर, और सेम डायरेक्शन में, सेम डायरेक्शन में, तो इसमें फोर्स क्या हो जाएगा, फोर्स ऐड हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, question number fifth. What happened to the speed an object if the applied force act in the direction of the motion of the object? क्या होता है जब स्पीड ऑब्जेक्ट की जो है अप्लाइड की जाती है फोर्स पे, अगर कोई स्पीड से कोई ऑब्जेक्ट जा रहा है उस पे ऊपर फोर्स अप्लाइड की जाती है, ठीक है, in the direction of the motion of the object, decrease, increase, remain same, change its direction. देखो अगर कोई ऑब्जेक्ट चल ही रहा है, ये बॉल जो है आगे को मूव कर रही है, मैंने इसके ऊपर और प्रेशर डाल दिया तो ये क्या होगी, और आगे को मूव होगी ना, तो क्या हो जाएगा, फोर्स और से जो डायरेक्शन है या फिर हम बात करें मोशन, वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट है हमारा question number six. Question number six, what happen to the speed of an object if the applied force act in the direction opposite to the direction of the motion of an object. देखो कोई ऑब्जेक्ट है, यहाँ से मैं आपको समझाती हूँ, ये ऑब्जेक्ट है, यहाँ पर हम फोर्स लगा रहे हैं। इन्होंने बोला है कि क्या होगा स्पीड की अगर हमने उस पर फोर्स अप्लाइड किया है अपोजिट डायरेक्शन में। ये ऑब्जेक्ट जो है, ये बॉल ही ले लेते हैं, ये ऑब्जेक्ट जो ये बॉल है आगे को मूव कर रही है, अब मैंने यहाँ से इसके ऊपर फोर्स लगाया तो ये ऑब्जेक्ट कैसा होगा, इस पे फोर्स या फिर इसकी स्पीड डिक्रीज होगी या इंक्रीज होगी। तो राइट आंसर क्या है, राइट, राइट आंसर है इसका, इसको पहले क्लीन करते हैं, राइट आंसर है इसका डिक्रीज। अगर वो मूव कर रही है आगे की तरफ तो हम अपोजिट डायरेक्शन से फोर्स लगाएँगे तो क्या हो जाएगी, उसकी स्पीड डिक्रीज हो जाएगी, ठीक है। Next question, question number seventh, what will be the speed of an object if it is a rest. अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है तो उसकी स्पीड में क्या होगा, A infinite, B zero, C very high and B slow. देखो सबसे पहली बात, अगर ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है, एक जगह पर है, वहां से वो हिल नहीं रहा है, तो उसमें क्या होगा, जीरो। तो उसकी स्पीड क्या है, जीरो, क्योंकि वो रेस्ट पर है, ठीक है। Next, which force act while holding a bucket of water. एक बकेट है, फॉर एग्जांपल ये बकेट है वाटर की, इसको मैंने क्या किया हुआ है, यहाँ से होल्ड करके ऐसे हाथ में लेकर के खड़े हैं, ठीक है, ऐसे खड़े हैं।
तो इट मीन्स क्या होगा, अब आपको बताना है कि मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है, ग्रेविटेशन फोर्स लग रहा है, मस्कुलर फोर्स लग रहा है या बी एंड सी। तो देखो सबसे पहले अगर ये बकेट थी, इस बकेट को हमने नीचे से ऊपर रखा हुआ है, तो ऊपर की तरफ एक तो हमने अपने हाथ से ऊपर किया है, इसके लिए कौन सा फोर्स लग रहा है, मस्कुलर फोर्स। अब ग्रेविटी क्या कर रही है, उसको अपनी तरफ नीचे खींच रही है, इसलिए उसके पे ग्रेविटेशन फोर्स लग रहा है। तो राइट आंसर हमारा क्या हो गया, D, both B and C. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 9, why a ball rolling on the floor stop after some time. अगर कोई बॉल है वो रोल कर रही है किसी फ्लोर पर, कुछ समय के बाद वो रुक जाती है, क्यों? Ball become light due to friction, ball become heavy due to gravitational force. तो राइट आंसर क्या है, राइट आंसर है फ्रिक्शन। अगर एक बॉल है और यहाँ पर कुछ जमीन ऐसी है और वहां पर वो मूव कर रही है, आगे जाके वो बॉल क्या हो जाएगी, रुक जाएगी। इसका मतलब यहाँ पर ये फ्लोर और इस बॉल के बीच में क्या है, फ्रिक्शन है, जिसकी वजह से वो रुक गया। ठीक है, next question, question number 10, north pole of a bar magnet repel the north pole of a another bar magnet, the force acting is. देखो कोई भी मैग्नेट है ना, मैग्नेट में हमेशा कौन सा फोर्स होता है, ये याद रखो, कौन सा फोर्स होता है, नॉन कॉन्टेक्ट फोर्स, जो एक दूसरे को टच किए बिना। देखो अगर ये एक मैग्नेट है, एक मिनट, ये अगर एक मैग्नेट है और दूसरा मैग्नेट ये है और इसका ये नॉर्थ पोल है, इसका ये साउथ पोल है, तो ये एक दूसरे को अट्रैक्ट कर लेंगे, अट्रैक्ट करेंगे तो अट्रैक्ट कर रहे हैं पर वो फोर्स दूर से ही लग रहा है ना इनको। अब अगर मैं एक मैग्नेट यहाँ पर लिया है और एक मैग्नेट ये लिया, इसका नॉर्थ पोल है और इसका नॉर्थ पोल है, तो ये एक दूसरे को धक्का देंगे, रिपेल करेंगे, तो ये भी क्या है, नॉन कॉन्टेक्ट फोर्स। तो right answer A. Eleventh, the force exerted by a charge body on the another charge body और चार्ज बॉडी is called. अगर फोर्स लग रहा है एक चार्ज बॉडी के द्वारा दूसरे चार्ज, अनदर चार्ज बॉडी के ऊपर, ठीक है, तो एक चार्ज बॉडी एक अनचार्ज बॉडी के ऊपर अगर फोर्स लगा रही है तो उसे क्या कहेंगे, magnetic force, electrostatic force, gravitational force, muscular force. Right answer क्या है, अगर चार्ज बॉडी की कहीं, अ, जो है फोर्स लग रही है तो वहां याद रखना कौन सा फोर्स होगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। ठीक है, next question number 12, a coin when drop left from the certain height start moving toward the earth under the influence of. अगर एक कॉइन को हमने ऊपर से गिरा दिया, एक हाइट से गिराया, ठीक है, तो वो मूव करते हुए कहाँ गई, अर्थ की तरफ गई, तो कौन सा फोर्स लगेगा, A gravitational force, B muscular force, C magnetic force और डी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। तो राइट आंसर क्या है, राइट आंसर है gravitational force. Next question number thirteenth, question number thirteen, A porter carry a heavy luggage on his head, always keep a round wrap of the cloth on his head. Why? एक पोर्टर है जिसने बहुत भारी लगेज जो है अपने सिर के ऊपर रखा हुआ है, ठीक है, और उसको रखने से पहले उसने क्या किया, अपने सिर के ऊपर ऐसे ऐसे गोल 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 जो है कपड़े को रखा हुआ है। तो ऐसा क्यों किया उसने? It decrease the weight of the luggage, luggage का वेट डिक्रीज हो जाएगा। टू प्रोटेक्ट फ्रॉम इंजरी, वो इंजरी से बच जाएगा। It increase the area of the contact between his head and luggage. And D, to show to, sorry to show to the other people, दूसरे पीपल्स को जो है वो शो ऑफ करना चाहता है। तो राइट आंसर इसका क्या है? राइट आंसर है इसका C, it increase the area of contact between the head. जिसके एरिया ज़्यादा है और लगेज, अगर ये लगेज रहेगा और इसका एरिया ज़्यादा रहेगा ना लगेज को रखने का, तो इसके ऊपर प्रेशर कम पड़ेगा, प्रेशर कम पड़ेगा तो इसको जो है भारी कम लगेगा, ठीक है। और जितना एरिया कम रहेगा और लगेज ज़्यादा रहेगा तो क्या होगा, उसको भारी लगेगा, ठीक है। Next question number 14, what make a balloon stretch as it is filled with air? A, air become lighter inside the balloon. B, air become heavier inside the balloon. C, gas exerted pressure on the wall of the container. D, all of the above. तो राइट आंसर क्या है? राइट आंसर है, देखो ये जो गैस होती है ना वो एक्स्ट्रा प्रेशर लगाती है कंटेनर पर, ठीक है, इसकी वजह से वो क्या हो जाता है, फूल जाता है, ठीक है। Next question number fifteenth, why we do not get crushed under the atmospheric pressure exerted by the gas around us? Because our body is made up of bone, because pressure inside our body is equal to the atmospheric pressure, because air is very light which can do nothing to our body, and all of the above. तो राइट आंसर इसका क्या है? राइट आंसर है B, because pressure inside our body is equal to the atmospheric pressure. समझ आ गई बात, ठीक है। Next question number 16, why water tanks are always kept on the top of the building? जो वाटर की टैंकीज होती है हमेशा टॉप पर ही क्यों रखी जाती है? A, as it increase the height of the water column. B, water flow from the tops with greater pressure, and C, pressure is directly proportional to the height of the liquid column. तो इसका राइट आंसर क्या है? राइट आंसर है ऑल ऑफ the above. कहाँ गया ये रहा। देखो क्योंकि हाइट इंक्रीज होगी तभी वाटर के कॉलम से पानी आएगा, ठीक है, और वाटर को फ्लो करने के लिए ग्रेट प्रेशर की जरूरत है, जितनी हाइट पे जाएगा उतना ज़्यादा प्रेशर होगा, और प्रेशर हमेशा क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हाइट होता है, जितना हाइट ऊंची होगी उतना ही उस पर क्या लगेगा, प्रेशर लगेगा, ठीक है। Next question number 17, why is the base of a wall kept wide? जो वॉल की बेस होती है ना वो वाइड क्यों होती है? अभी मैंने आपको बताया था कि अगर कोई भी चीज़ जो है उसका एरिया ज़्यादा होगा तो उसके ऊपर प्रेशर क्या होगा, कम पड़ेगा, ठीक है। तो इसका आंसर आपने मुझे बताना है कमेंट बॉक्स में। Next question number 18, choose the correct classification of the contact and non contact force. आपको इसमें कॉन्टैक्ट और नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स को क्लासिफिकेशन दिया गया है, आपने इसको करेक्ट करना है। इस साइड कॉन्टैक्ट और इस साइड नॉन कॉन्टैक्ट, तो सही ऑप्शन को आपने चुनना है। तो देखो सबसे पहले मैग्नेटिक फोर्स कॉन्टैक्ट नहीं है, यहीं खत्म हो गया इसका काम। ग्रेविटेशनल फोर्स कॉन्टैक्ट नहीं है, ये भी खत्म हो गया। अगर हम सी की बात करें तो मस्कुलर फोर्स और फ्रिक्शनल फोर्स दोनों ही कॉन्टैक्ट फोर्स है, ठीक है। चलो दूसरी साइड देखते हैं, मैग्नेटिक फोर्स, ग्रेविटेशनल फोर्स और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, ये सारे क्या हैं, नॉन कॉन्टैक्ट है। तो हमारा राइट आंसर क्या है, राइट आंसर है सी, ये सारे कॉन्टैक्ट और ये सारे नॉन कॉन्टैक्ट, ठीक है। चलिए next question, question number 19, as show in the diagram, cardboard placed over the top of a glass filled with water when pressed and inverted does not fall. Why? देखो एक कार्डबोर्ड पे के ऊपर डायग्राम जो बना हुआ है, एक ग्लास है वो पानी से भरा हुआ है, ठीक है। उसको उल्टा प्रेस किया ना तो वो उल्टा करने के बाद उसमें से पानी नहीं निकला। क्यों? Glass attract the cardboard, water attract the cardboard, glass and water both attract cardboard. And D, the atmospheric pressure act on the cardboard from the below and it is the upward direction. तो देखो डायग्राम देख के आपको पता लग गया कि यहाँ पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है लग रहा है ऊपर की तरफ, तो राइट आंसर क्या है इसका, D. Next question number twenty, question number 20 क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 20 पर है why water come out of the pipes using the water supply through the leakage joint. तो A, because water always tends to flow out, and B, it is easy to, uh, for water to flow out, and C, because of pressure exerted by water on the wall of the pipe, and all of this. तो राइट आंसर क्या है, राइट आंसर है सी। देखो पाइप जो है वाटर की अगर लीकेज है तो क्या होगा, because उस पर प्रेशर लग रहा है, ठीक है, और वाटर क्या हो रहा है, वॉल पे प्रेशर डाल रहा है, जिसकी वजह से वहां से पानी बाहर निकलता है, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, I hope ये क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ आ गए। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल पे नए व्यूअर है तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।